ऐसा करते ही एटीएम मशीन से एक बार फिर नोटों की बारिश होने लगी। गंगाराम ने उस एटीएम मशीन से कहा।
इन पैसों के लिए तुम्हारा शुक्रिया। पर सुनो, कल तुम्हें क्या चाहिए होगा, ये पहले से ही बता दो।
गंगाराम के कई बार पूछने पर भी एटीएम मशीन ने कोई जवाब नहीं दिया। फिर गंगाराम सारे पैसे लेकर घर चला गया। एटीएम मशीन हर रोज उससे कुछ न कुछ नया लाने को कहती, जिसके बदले गंगाराम को ढेर सारे पैसे भी मिल जाते। एटीएम मशीन के दिए हुए पैसे गंगाराम के घर में एक संदूक के अंदर इकट्ठे होते जा रहे थे। लेकिन गंगाराम का लालच था कि कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था। हालाँकि इस सब के लिए उसे जो मेहनत करनी पड़ रही थी, वो भी उसे बहुत खल रही थी।
ये एटीएम मशीन तो मुझसे बहुत मेहनत करवाती है, पर पैसे भी तो चाहिए, कुछ तो दिमाग लगाना होगा मुझे।
गंगाराम ने बहुत दिमाग लगाकर एक तरीका सोचा और फिर उस शाम को एटीएम मशीन से बोला,
देखो, आज मैं तुम्हारे लिए अपनी तरफ़ से कुछ लेकर आया हूँ।
क्या लाए हो? दिखाओ मुझे।
ये ये तो रही, इस थैले में ढेर सारी हवा है। तुमने इससे पहले इस हवा के जैसा।